आज का सू विचार सब्तों की तागत को कम मत अंगिये क्योंकि छोटा सा हाँ और छोटा सा ना पूरी जिल्दगी बदल देता है जूट बोलना भी एक कला है जिसमें इंसान अपने बुने हुए जाल में फस्ता भी खुद है और उलस्ता भी खुद है निशब्द हो जाता हूँ जब देखता हूँ दो घरी की रोटी के लिए इतनी मेहनत और एक हम नमक जादा है कहकर ठाली खिसका देते है किसी के घर जाओ तो अपनी आखो को इतना काबू में रखो कि उसके सतकार के अलावा उसकी कम्या न दिखे और जब उसके घर से निकलो तो अपनी जुबान काबू में रखो ताकि उसके घर की इजज़त और राज दोनों सलामत रहे कटी हुई टहनिया भी कहां परचाओं देती है हद से जादा उमीदे हमेशा घाओं ही देती है जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वो असंभव लगता है अगर वो आपको याद नहीं करते तो आप याद कर लिया किजिए रिष्टे निभाते वक्त मुकाबला नहीं किया जाता चैन से जीने के लिए मदुर वाली बोलना एक महंगा सौख है जो हर किसी के बस की बात नहीं अपने खराब मूट के समय बुरे सब ना बोले क्योंकि खराब मूट को बदलने के लिए मौके मिलेंगे पर शब्दो को बदलने के लिए नहीं जलीद मत करना किसी गरीब को अपनी चौकट पर वो सिर्भूक लेने के लिए नहीं दुआ देने भी आता है